Hello students, how are you? I hope कि आप सभी ठीक ठाक होंगे। तो देखिए, हमारा न्यू चैप्टर है Class10th में, चैप्टर 5th arithmetic progression, जिसको शॉर्ट फॉर्म में क्या बोला जाता है? AP बोला जाता है। AP का क्या मीनिंग है हिंदी में? सामान्तर श्रेणी। ठीक है, अब कोई भी श्रेणी है या कोई भी इस तरह की सीरीज है, वो कब होगी अरिथमेटिक AP में कब होगी? जब उसका डी बराबर आ जाए। अब आपने ये चीज अच्छे से समझनी है कि ए डी एन क्या है ये चीजें। देखो, ए, ए को क्या बोला जाता है हिंदी में? पहला पद, और इंग्लिश में आप बोलेंगे first term. क्या बोलेंगे? First term. ठीक है, डी, डी को क्या बोलते हैं? सार्व अंतर, यानी कि common difference. क्लियर है? common difference का मीनिंग है सार्व अंतर हिंदी में। एन, एन क्या होती है? नंबर ऑफ टर्म्स, कि मेरे पास कितनी टर्म्स दी गई हैं वो आपकी क्या होंगी? एन होंगी। ये चीजें क्लियर हुई अच्छे से, क्योंकि AP में इन तीन चीजों का बहुत मेन रोल है, ए, डी और एन। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं। ए होता है हमारा first term, डी होता है common difference, एन होता है नंबर ऑफ टर्म्स। ठीक है, अब first term का मतलब है, जैसा कि देखो मैंने यहाँ पे करके दिखाया हुआ है 2 4 6 8, ये एक इस तरह से AP चल रही है। तो इसमें जो सबसे पहली टर्म होगी ना, ये 2, ये आपकी क्या कहलाएगी? ए कहलाएगी। क्लियर हुआ ये? ये आपकी क्या कहलाएगी? ए कहलाएगी। ठीक है, और अब हम कुछ क्वेश्चंस हैं वो चेक करते हैं कि किस तरह के क्वेश्चंस इसमें आपको देखने को मिलेंगे। How to check if any series are in AP और नॉट। कैसे चेक करेंगे हम कि कोई भी सीरीज या कोई भी आपके पास में एक श्रृंखला दी गई है वो आपकी AP में है या नहीं है। Simple, if D is equal then the given series are in AP। यदि डी आपका बराबर आ जाता है, इक्वल आ जाता है, तो वो संख्या किसमें होगी? आपकी AP में होगी। क्लियर है? अब बात आती है कि डी कैसे चेक करेंगे हम कि डी इक्वल आया या नहीं आया। तो उसके लिए देखो एक एग्जाम्पल लेते हैं हम। ये एक एग्जाम्पल है टाइप फर्स्ट, इस तरह के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। Check 2 4 6 8 are in AP और नॉट। तो कैसे चेक करेंगे भाई? देखो डी निकालो पहले, तो डी कैसे निकलेगा? आपने क्या करना है, जो सेकंड टर्म है उसमें से first term को माइनस करना है। ठीक है, सेकंड टर्म में से first term को माइनस करना है। ये मैंने किया है यहां पर, 4 माइनस टू कितना आया? 2।
अब फिर क्या करना है, थर्ड में से सेकंड टर्म को माइनस करना है। सिक्स माइनस फोर कितना आया, टू। अब आगे क्या करेंगे, फोर्थ में से थर्ड को माइनस करेंगे, एट में से सिक्स को, कितना आ गया, टू। देखो आप देख रहे हैं कंटिन्यू क्या आए जा रहा है, टू आए जा रहा है, इक्वल चल रहा है ना, दैट मीन्स डी मेरा कितना आ गया, टू आ गया। Hence the given series are in AP. यदि ये टू इक्वल ना आए, इस तरह से आप माइनस करते जा रहे हैं, मान लो आपने इसमें से इसको माइनस किया टू आ गया, अब कोई और नंबर आया उसमें से आपने माइनस किया और यहाँ पे थ्री आ गया, तो वो AP में नहीं होंगी। बात समझ आई, क्लियर हुई ये चीजें? AP में तभी होगी कोई भी टर्म जो लिखी हुई है जब उसका डी यानी कि common difference क्या आ जाए, इक्वल आ जाए। और इक्वल आप ऐसे चेक कर सकते हैं, यहाँ से माइनस करके इसमें से चेक कर सकते हैं कि इक्वल आ रहा है या नहीं आ रहा है। ठीक है, ये चीज थी। अब इसके बाद हमारे पास आता है एक और question, check one three seven nineteen are in AP और नॉट। तो देखो कैसे करेंगे, वही मेथड, सेकंड टर्म में से फर्स्ट को माइनस करो, मैंने थ्री में से वन को माइनस किया, कितना आया, टू। अब आगे क्या करेंगे, सेवन में से थ्री को माइनस करो, तो सेवन में से थ्री माइनस करेंगे तो कितना आएगा, फोर। देखो क्या बराबर आया, यहाँ तो माइनस करने पर टू आ रहा था और इसमें से माइनस किया तो कितना आया, फोर। इसका मतलब इक्वल नहीं आया, तो आप लिखेंगे hence given series are not in AP. Clear है? मैं दिखाता हूं आपको इस तरह से। ये देखिए फोर आया, hence D is not equal then the given series are not in AP. आप इस तरह से इसको करेंगे। ये हमारी फर्स्ट टाइप थी कि आपसे इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि चेक करवाएगा वो कि कौन सी टर्म AP में है या नहीं है, चेक करके बताओ। ठीक है, अब आपकी आती है टाइप सेकंड। इस तरह के क्वेश्चंस भी आपके आ सकते हैं। We have A and D and then find next three और फोर टर्म्स। आपके पास ए दिया होगा, डी दिया होगा, वो क्या करवाएगा, नेक्स्ट थ्री और फोर टर्म्स आपसे फाइंड करने के लिए बोलेगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने लिया ए मेरे पास है फाइव और डी है टू, तो क्या कह रहा है, then find next three terms of AP. इससे अगली जो तीन टर्म्स हैं वो आपने फाइंड आउट करनी है। तो कैसे करेंगे, देखो ए मेरे पास आ गया फाइव, मतलब first term, पहली जो टर्म है वो मेरी कितनी है, फाइव है, और डी है टू। डी का मतलब होता है डिफरेंस, हमें आगे बढ़ते जाना है। अब एक टर्म मेरे पास पांच है और अंतर कितने का चलाना है आपने, दो दो का अंतर चलाना है। तो आप इजीली अपने मन में भी बता सकते हो कि अगली टर्म क्या आई, सेवन, सेवन से अगली टर्म क्या आएगी, टू ऐड कर दो, नाइन, नाइन से अगली टर्म क्या आएगी, टू फिर ऐड कर दो, इलेवन।
इस तरह से ये चीजें चलती हैं। अब देखो मेरे को नेक्स्ट टर्म निकालनी है सेकंड, तो ये ए प्लस डी किया मैंने, मतलब इन दोनों को आपने ऐड कर दिया, सेवन आ गया। अब थर्ड टर्म निकालनी है, थर्ड टर्म आप कैसे निकालेंगे, ए प्लस टू डी, मतलब फाइव प्लस टू और डी की जगह टू, सोल्व किया नाइन। आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते थे, कैसे कर सकते थे, ऐसे भी कर सकते थे हम कि जैसे मेरे पास ये टर्म पहले कितनी आई, सेवन आई थी, तो आप यहाँ पर सीधा टू भी ऐड कर सकते थे, कितना आ गया नाइन। क्लियर है। यहाँ पर अगली टर्म नाइन आई है तो अगली क्या आएगी, नाइन प्लस टू इलेवन, आप सीधा भी दिखा सकते थे। क्लियर है ये चीजें, तो ये समझ के आप लोगों ने करनी है, या ऐसे करना चाहते हैं तो ऐसे भी आप लोग राइट डाउन कर सकते हैं, या सीधा भी कर सकते हैं। जैसे ये फाइव था तो एक टर्म कितनी आ गई मेरी, five plus two seven, third कितनी आएगी सेवन प्लस टू नाइन, फोर्थ कितनी आएगी नाइन प्लस टू, ठीक है। इस तरह से आप लोग कर सकते हैं। इससे अगली नाइन प्लस टू, फिर इलेवन, फिर इलेवन प्लस टू थर्टीन, इस तरह से आप कितनी भी इसमें जो है टर्म्स बना सकते हैं अपने तरफ से, ठीक है। अब आपकी ये सेवन नाइन इलेवन ये आ गई आपकी तीन टर्म्स आ गई। नेक्स्ट इस तरह से आप फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। सिंपली बस आपको ये टॉपिक समझ आना चाहिए कि ए और डी गिवन है तो अगली टर्म्स कैसे निकलेंगी, इसमें डी को ऐड करते चले जाओ। पहला फाइव लिया तो दूसरा कितना आएगा, डी ऐड करेंगे सेवन, फिर अगली क्या आएगी सेवन में फिर टू ऐड करो इलेवन। इस तरह से आपने करते चले जाना है, आप कितने भी टर्म्स फाइंड आउट कर सकते हैं। ओके, अब आती है type third. We have AP and we have to find A and D. हमारे पास AP दी गई है, आपने क्या फाइंड करना है, ए एंड डी। अब देखो AP दी गई है तो हमारा काम बिल्कुल सिंपल हो गया, हम बार-बार सब्ट्रैक्ट करके नहीं देखेंगे क्योंकि वो पहले ही AP है। तो अब AP ये दिया हुआ है, क्वेश्चन ऐसा है three six nine twelve, find A and D of the AP। ये दिया गया है three six nine twelve dash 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 इस तरह से। तो ए मेरा कितना आ गया, ए आपको अच्छे से पता है कौन सी टर्म होती है, first term, that means A आ गया थ्री। और डी कैसे फाइंड होगा, सेकेंड टर्म में से फर्स्ट को माइनस कर देंगे थ्री, बस। Hence A equal to three and D equal to three, ये आपका क्या आ गया, आंसर आ गया, ठीक है। अब आप सोचेंगे सर ने पहले जो टाइप बताई थी उसमें तो बार-बार माइनस किए थे ये, जी हाँ, वो बार-बार माइनस इसलिए किए थे क्योंकि हम चेक कर रहे थे कि वो AP है या नहीं है।
यहाँ पर ये पहले ही कह रहा है कि ये AP है, तो जब वो आपको पहले ही कह देना कि हाँ ये AP है, तो आपने ए और डी फाइंड करना है। तो ए तो सिंपली हो जाएगा जो हमारी first term लिखी हुई है, और डी कैसे आएगा, आप सेकंड में से first term को बस माइनस करेंगे एक बार, वो आपका डी आ जाएगा। क्लियर हुई? और जब चेक करवाने के लिए बोलेगा कि चेक करो ये AP है या नहीं है, तो आप उसको बार बार माइनस करेंगे, सेकंड में से फर्स्ट को, थर्ड में से सेकंड को, फोर्थ में से थर्ड को, इस तरह से आप माइनस करते जाएँगे। यदि वो इक्वल आता है then वो AP है, इक्वल नहीं आता है तो AP नहीं है। अब बढ़ते हैं अपनी exercise 5.1 की तरफ। ये कुछ बेसिक चीजें थी, आपको एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले ये राइट डाउन करनी है सभी बच्चों ने अपनी नोटबुक में। अब एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं 5.1। देखिए ये आपकी exercise 5.1 है। ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, the taxi fare after each kilometre when the fare is rupees 15 for the first kilometre and 8 for each additional kilometre. मतलब एक किलोमीटर के वो कितने रुपीज ले रहा है, 15, और एडिशनल के कितने रुपीज बढ़ते जा रहे हैं, 8 रुपीज। तो कैसे सोल्व करेंगे इसको, इस टाइप से देखिए, यहाँ पर taxi fare for first kilometre है 15 रुपीज, ईच एडिशनल किलोमीटर का कितना है, 8 rupees. Hence taxi fare for second kilometre कितना हो गया, 15 में 8 ऐड कर देंगे 23। थर्ड का कितना हो जाएगा, 23 में फिर 8 ऐड कर देंगे 31। फोर्थ का निकालते तो फोर्थ में कितना आ जाता, 31 में फिर 8 ऐड कर देते 39। इस तरह से ये आपकी एक AP चलती रहेगी। Hence 15, 23, 31 makes an AP. ये इस क्वेश्चन में आपकी AP जो है वो फॉर्म हो रही है, क्योंकि देखो डिफरेंस कितने का चल रहा है, 8 8 का एडिशनल पे। स्टार्टिंग में 15 है, फिर उसके बाद 8 8 इंक्रीज होते चले जाएँगे एडिशनल किलोमीटर के। ठीक है, तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन था। सेकंड की तरफ चलते हैं। देखिए second question, the amount of air present in a cylinder when a vacuum pump removes one by four of the air remaining in the cylinder at a time. मतलब वो वन बाय फोर को रिमूव कर रहा है वॉल्यूम जो है उसमें। तो कैसे सोल्व करेंगे इसको, इस टाइप से चलेंगे। Let volume equal to x. अब रिमूव कर रहा है one by four of air, तो one by four of x मैंने फाइंड किया, कितना आया, एक्स बाय फोर, ये आ गया एक्स बाय फोर। तो एक्स में से एक्स बाय फोर को माइनस करेंगे, फोर आ गया LCM, four x minus x कितना आया, थ्री एक्स अपॉन फोर। ठीक है, अब आगे आगे देखेंगे, now one by four of three x upon four. अब इस थ्री एक्स अपॉन फोर का वन बाय फोर फिर फाइंड करेंगे, ये मल्टीप्लाई हुआ वन बाय फोर से थ्री एक्स अपॉन सिक्सटीन, तो ये आया थ्री एक्स बाय फोर में से थ्री एक्स अपॉन सिक्सटीन को मैंने माइनस किया, नाइन एक्स अपॉन सिक्सटीन। अब आप देख रहे हैं एक एक्स है, थ्री एक्स अपॉन फोर है, नाइन एक्स अपॉन सिक्सटीन है। क्या ये AP बनाएंगे? नहीं बनाएंगे। आप लोग चेक कर सकते हैं, इसमें से इसको माइनस करो, इसमें से इसको माइनस करो, डी इक्वल नहीं आएगा। तो आप लिखेंगे नॉट मेक्स एन AP, ये आपके AP नहीं बनाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, the cost of digging a well after every metre of digging when it cost rupees 150 for the first meter and rises by 50 for each subsequent meter. देखो पढ़ते ही मालूम हो जाता है, पहले जो कॉस्ट है स्टार्टिंग कितनी है 150, अब उसके बाद जितने भी मीटर हम आगे बढ़ते जा रहे हैं हर एक मीटर पे कॉस्ट कितनी इंक्रीज होती जाएगी 50। इसका मतलब सीधी सीधी बात है AP बन रही है। स्टार्टिंग में 150 था, अगले सेकंड मीटर पे कितना हुआ, 2 मीटर पे 50 और इसमें ऐड कर दो 200, फिर इस पे आगे कितना हुआ, फिर 50 ऐड कर दो 250। इस तरह से एक AP बनती चली जाएगी। तो इसको ऐसे सॉल्व करेंगे, ये देखिए, cost for first metre 150 rises rupees 50 each metre, then for second metre कितना हो जाएगा, 150 में 50 ऐड कर देंगे 200, फॉर 3 मीटर कितना हो जाएगा, 200 में फिर 50 ऐड कर देंगे 250। मतलब इस तरह से आपने ये बढ़ते चले जाना है। तो ये आपकी एक AP बन गई, 150, 200, 250 मेक्स एन AP। सीधी सी बात है, क्योंकि common difference कितना आ रहा है इनका, इक्वल आ रहा है, 50 50 बढ़ रहे हैं, तो ये आपके AP फॉर्म करेंगे। ठीक है, इसी टाइप से हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये देखिए question number fourth, the amount of money in the account every year when rupees 10,000 is deposit at compound interested at 8% per annum. देखो प्रिंसिपल मेरे पास है 10,000, रेट है 8%, अब वो कह रहा है एवरी ईयर, तो मैं क्या करूंगा बारी बारी से 1 2 3 2 3 ईयर्स का अपना चेक कर लूंगा कि क्या वो AP में है या नहीं है। तो कैसे करेंगे, इस टाइप से इसको सॉल्व करेंगे। सबसे पहले देखिए मेरे पास प्रिंसिपल है 10,000 रुपीज, रेट है 8%, टाइम है 1 ईयर। मैं फर्स्ट ईयर के लिए निकालता हूं, तो अमाउंट कितना आया 10,000, 1 प्लस 8 अपॉन 100। ये आपको फार्मूला मालूम होना चाहिए, P into bracket 1 plus R upon 100 और पावर क्या होती है टाइम, ठीक है, जितना आपका टाइम गिवन है वो। तो ये फर्स्ट ईयर के लिए आ गया 1 यहाँ पर। अब सेकंड ईयर के लिए 10,000, 1 प्लस 8 अपॉन 100 और ये पावर हो गई 2।
थर्ड ईयर के लिए ten thousand one plus eight upon hundred, ये पावर हो गई three. We can see that अब जब हम इसको सोल्व करेंगे तो हम आसानी से देख सकते हैं कि ये सारी टर्म AP में नहीं आएंगी, ठीक है, AP फॉर्म नहीं करेंगी। क्यों? क्योंकि इसको जब आप सोल्व करोगे कुछ और आंसर आएगा, इसको करेंगे और, लेकिन डिफरेंस इनका सेम नहीं आएगा। आप सोल्व करके देख सकते हैं इजीली देखना चाहें तो, लेकिन ये AP क्या करेंगे, नहीं बनाएंगे। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन में भी आप इस टाइप से लिखेंगे कि ये AP को फॉर्म नहीं करेंगे। अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। देखो इस तरह के एग्जाम्पल मैंने आपको कराए थे स्टार्टिंग में ही। Write first four terms of AP when first term A and common difference D are given below. ये मेरे पास ए गिवन है, ये डी गिवन है, आपने अगली जो है फोर टर्म्स लिखनी है। तो कैसे लिखते जाएंगे? देखो पहले टेन में टेन ऐड कर दो, एक टर्म आ गई, फिर उसमें ट्वेंटी आया, ट्वेंटी में फिर इस डी को ऐड करते चले जाओ, थर्टी आया, थर्टी में फिर डी को ऐड कर दो, फोर्टी आया, फोर्टी में फिर ऐड कर दो, फिफ्टी। इस तरह से आप कितनी भी टर्म्स निकाल सकते हैं। कहने का मतलब है जो आपके पास ए गिवन है उसमें सबसे पहले डी को ऐड कर दो, फिर जो टर्म आए उसमें फिर डी को ऐड करते चले जाओ, फिर जो टर्म आए फिर डी को ऐड करते चले जाओ, डी को आपने ऐड करते चले जाना है। अब जैसे ये क्वेश्चन है, इसमें डी माइनस का है तो आप क्या करेंगे, फोर माइनस थ्री हो जाएगा, क्योंकि प्लस माइनस करेंगे तो माइनस हो जाएगा ना, फोर में से थ्री को माइनस हो जाएगा। अब जो आया उसमें से फिर थ्री को माइनस कर दो, फिर जो आए उसमें से फिर माइनस कर दो थ्री को, इस तरह से आप लोग चलेंगे, ठीक है। इसका एक फिफ्थ क्वेश्चन है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, बाकी आप ट्राई करेंगे इसके इजी क्वेश्चन है सारे। ये देखिए फिफ्थ है मेरे पास, सेकंड का फिफ्थ पार्ट है ये, ठीक है। ए गिवन है minus one point two five, D given है माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव, तो आपने ए टू निकालना है। कैसे निकालेंगे? सिंपल, आप इसमें इसको ऐड करेंगे A plus D, minus one point two five add करना है माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव, तो देखो प्लस माइनस मिला के क्या हो जाएगा, minus one point two five minus zero point two five, add किया कितना आ गया, minus one point five zero. Same ऐसे ही अब ये माइनस वन पॉइंट फाइव जीरो आया ना, इसमें जीरो पॉइंट टू फाइव को ऐड करेंगे, लेकिन ऐड करने ये पहले ही कैसा है माइनस का, तो प्लस माइनस मिला के माइनस हो जाएगा, दोनों माइनस माइनस प्लस होती हैं, वन पॉइंट सेवन फाइव आ गया। अब वन पॉइंट सेवन फाइव में फिर जीरो पॉइंट टू फाइव को ऐड करेंगे, ये मैंने सॉल्व किया टू पॉइंट जीरो आ गया। टू पॉइंट जीरो में फिर आपने जीरो पॉइंट टू फाइव को ऐड करना है तो माइनस टू पॉइंट टू फाइव आ गया। इस तरह से आपकी ये टर्म्स आ गई।
नेक्स्ट फोर टर्म्स आपकी ये आ गई। आपने फाइव लिख दी, फाइव भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, फिर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है आपका बुक में? For the following AP write the first term and the common difference. देखो कितना इजी क्वेश्चन है। first term लिखना है, वो कह रहा है for the following AP, that means AP तो है ये पहले ही है, तो आपने सिर्फ first term लिखना है। first term मतलब जो सबसे पहले लिखा हुआ है, थ्री आ गया। फिर कह रहा है common difference, common difference क्या आएगा? सेकंड टर्म में से फर्स्ट को माइनस कर देंगे, वो आपका आंसर आ जाएगा, बस, बाकी कुछ नहीं करना है इसमें, सभी में यही। ये आपका ए आ गया, माइनस वन में से माइनस कर देंगे माइनस फाइव, वो आपका डी आ जाएगा। ये आपका ए आ गया वन बाई थ्री, डी कैसे आएगा? फाइव बाई थ्री में से वन बाई थ्री को माइनस कर देंगे। ठीक है, आप लोग इजीली कर सकते हैं इन क्वेश्चनों को। फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। फोर्थ हमारा है which of the following are APs, if they are form AP common difference D and write three more terms. ये आपने बताना है। ये आप चेक करा रहे हैं, इसका भी एग्जाम्पल मैंने आपको स्टार्टिंग में ही दिया है जब आपने स्टार्ट किया था चैप्टर। टू फोर एट सिक्सटीन, वो कह रहे हैं क्या ये AP बना रहे हैं, तो पहले हम चेक करेंगे। फोर में से टू को माइनस करो, कितना आया? टू। एट में से फोर को माइनस करो, कितना आया? फोर। देखो इक्वल नहीं आया ना, यहाँ तो टू आया था माइनस करके और यहाँ अलग आ रहा है four. That means these are not form AP. ठीक है, मैं दिखाता हूं आपको, ये देखिए फोर्थ का फर्स्ट पार्ट इस तरह से टू फोर एट सिक्सटीन, तो डी निकालेंगे हम, फोर में से टू को माइनस किया टू आ गया, ठीक है। अब एट में से फोर को माइनस किया फोर आ गया, देखो ये तो दोनों इक्वल नहीं आए। और AP के लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए कि इक्वल आना चाहिए, ये इक्वल आए ही नहीं। Hence D is not equal then the given series are not in AP. आप ऐसे लिखेंगे। अब ए मेरे पास कितना था टू और डी कितना था फोर, लेकिन आप इसकी नेक्स्ट टर्म लिख ही नहीं सकते। वो ये कह रहा है कि जो हमारे AP में है उसकी नेक्स्ट टर्म आपने लिखनी है, क्योंकि इसमें कुछ भी नहीं आ रहा, डी तो हमारा आया ही नहीं है, ए हमारे पास है, डी हमारे पास है ही नहीं, तो आप नेक्स्ट फोर टर्म्स इसकी कैसे लिखेंगे, ये हम लिख ही नहीं पाएंगे। ठीक है, आप उसी की लिख पाएंगे नेक्स्ट फोर टर्म जिस जो आपकी AP में होंगी। ठीक है, अब एक कुछ प्रॉब्लम है, फोर्थ का फिफ्थ पार्ट और है, कुछ बच्चों की प्रॉब्लम्स थी तो ये मैं सॉल्व कर रहा हूँ यहाँ पर। Three three plus root two, ये फोर्थ का फिफ्थ पार्ट है, और three plus two root two, three plus three root two, इसको आपने सोल्व करके चेक करना है कि ये AP में है या नहीं है, तो इजीली हो जाएगा। इसमें से आपने इसको माइनस करना है, थ्री प्लस रूट टू में से मैंने रूट थ्री को माइनस करना है, तो थ्री से थ्री कट गया, क्या बच गया रूट टू।
अब यहाँ आ जाओ, थर्ड में से सेकंड को माइनस करेंगे, three plus two root two minus bracket three plus root two, bracket के बाहर माइनस है, अंदर के साइन चेंज हो जाएंगे। थ्री से थ्री कट गया, टू रूट टू में से एक रूट टू को माइनस करो, कितना आ गया, वन रूट टू आ गया। फिर आगे बढ़ो, इसमें से माइनस करेंगे इसको, three plus three root two में से three plus two root two को, जब इसको माइनस करेंगे तो देखो ब्रैकेट लगा के करेंगे, ब्रैकेट के बाहर माइनस है, अंदर के साइन चेंज। थ्री से three cancel, three root three में से टू रूट टू को माइनस कर देंगे, रूट टू आ जाएगा। ठीक है, अब आपका क्लियर हो गया, डी कितना आ गया, root two. Yes these are in AP. A मेरा थ्री आ गया, डी मेरा कितना आ गया, रूट टू आ गया। अब नेक्स्ट टर्म्स आप इजीली लिख सकते हैं, एक एक बढ़ते चले जाओ। जैसे three plus four root two आ गया, अगली term three plus three root two तक था ना, अगली आ गई three plus four root two, फिर आ जाएगी three plus five root two, फिर three plus six root two, फिर three plus seven root two. ये आपके आंसर्स आएंगे इस क्वेश्चन के। ठीक है, और है मेरे पास फोर्थ का twelfth part, root two, root eight, root eighteen, root thirty two, इसको चेक करना है। तो देखो रूट टू तो एज इट इज रहेगा, एट को खोल के क्या लिख सकते हैं, four root into two, nine को, एटीन को nine multiply by two, thirty two को under root sixteen multiply by two. अब देखो ये रूट टू ऐसे ही रहा, फोर मल्टीप्लाई बाय टू और अंडर रूट, तो फोर का रूट कितना आ गया टू, इसको बाहर ले लेंगे, अंदर क्या बच गया root two, nine into two, nine का रूट कितना आया थ्री, इसको बाहर ले लेंगे, अंदर रह गया रूट टू, सिक्सटीन इसका रूट कितना आया फोर, ये फोर यहाँ आ गया, अंदर रह गया रूट टू। तो ये आपकी एक A.P आ गई, two root, root two, two root two, three root two, four root two. अब आपने इसको चेक करना है, तो कैसे चेक करेंगे, टू रूट टू में से रूट टू को माइनस करेंगे, रूट टू आया, थ्री रूट टू में से टू रूट टू को माइनस करेंगे, रूट टू आया, फोर रूट टू में से एक थ्री रूट टू को माइनस करेंगे, रूट टू आया। दैट मीन्स डी मेरा आ गया root two. Yes these are in AP. अब ए कितना है रूट टू, डी कितना है रूट टू। आप इजीली नेक्स्ट टर्म लिख सकते हैं, क्या क्या आएंगी, five root two, six root two, seven root two, eight root two. ठीक है, इस तरह से आप इसको सॉल्व करेंगे। तो ये आपकी एक्सरसाइज थी 5.1 और कुछ basics चीज़ें थी इसमें। मैं दोबारा आपको एक बार बता देता हूँ। देखो A.P में मेन चीज आपकी first term और common difference होती है। common difference यदि किसी का इक्वल है तब तो वो टर्म A.P में होगी, नहीं नहीं होगी। ठीक है।